Hey guys, welcome back to a new video. ये वीडियो में मैं आपको एक नया अर्निंग अपॉर्चुनिटी के बारे में बताने वाला हूँ, जिसको यूज़ करके आप काफ़ी ज़्यादा पैसा कमा पाओगे। मैं कंप्लीट प्रोसेस आपको बताऊंगा, एक टूल के बारे में भी बताऊंगा, तो सारा चीज़ देखेंगे वीडियो में। उससे पहले अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और वीडियो स्टार्ट होने से पहले लाइक ज़रूर कर देना। और अभी जो बैकग्राउंड में मेरा स्क्रीन देख पा रहे होगे, ये एक यूट्यूब चैनल है जो मैंने रिसेंटली ओपन किया था और ऑलमोस्ट 15 डेज़ के अंदर मैं इसका मोनेटाइजेशन का लिमिट पार कर चुका हूं और जल्द ही ऑलमोस्ट वन वीक के अंदर ये मोनेटाइज हो जाएगा। इसके ऊपर मैं जल्द ही एक कंप्लीट केस स्टडी का वीडियो लाऊंगा। ये चैनल को बेसिकली बोलते हैं cash cow channel. Cash cow का मतलब वो यूट्यूब चैनल जिससे बस आपको पैसा कमाने का मकसद रहता है, वो चैनल को हम बोलते हैं कैश काउ चैनल। तो ये चैनल मेरा कैश काउ चैनल होगा और इसका जो ग्रोथ है वो मैसिव है। ये ऑलमोस्ट मेरा जो Financial Friend का चैनल है इसको भी बीट कर देगा कुछ ही दिनों में। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये विदाउट फेस का चैनल है, तो सारा प्रोसेस मैं आपको एक वीडियो में बताऊंगा। ऑलमोस्ट नेक्स्ट वीक तक वो वीडियो आ जाएगा, लेकिन अभी ये वीडियो का जो मेन थीम है उसके ऊपर बात करते हैं। तो वेबसाइट का जो नाम है वो है designcrowd, designcrowd.com। इसमें क्या बेनिफिट है, क्या एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। आपको मेहनत करना पड़ेगा, थोड़ा सा स्किल डेवलप करने के बाद आप डेफिनेटली यहाँ से पैसा कमा सकते हो। और अगर आप डिज़ाइनर पहले से हो then ये आपके लिए एक बहुत ही अच्छा साइड इनकम हो सकता है। तो ये सारा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा, क्या चीज़ है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पे designcrowd में आने के बाद आप एक नॉर्मल सा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के बाद अपना अकाउंट ओपन कर लो। अकाउंट, अकाउंट रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे जॉब्स कैसे मिलेंगे, यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि फाइबर या फिर अपवर्क, आपको इनके बारे में पता होगा, ये सारे फ्रीलांस वेबसाइट हैं, लेकिन वहाँ पे आपको काम ढूंढना पड़ता है, क्लाइंट्स ढूंढना पड़ता है। यहाँ पे आपको ढूंढना नहीं पड़ता, यहाँ पे आपको काम दिया जाता है, आपको काम करना होता है और काम के लिए आपको पैसा मिलता है। तो ये एक स्टेप अहेड है then fibre, जहाँ पे आपको क्लाइंट्स ढूंढना पड़ता है, जहाँ पे आपको खुद का एक ऐड बनाना पड़ता है। और अगर आप बिगिनर हो और फाइबर या फिर अपवर्क में जाके आप अपना लिस्टिंग देते हो कि मैं एक डिज़ाइनर हूँ, तो 90% चांसेस है कि आपका जो ऐड है, आपका जो स्किल का ऐड है वो मे बी टेंथ पेज में लिस्टिंग हो, जिसके चलते आपको काम मिलना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। तो उसके मुकाबले designcrowd आपका जो काम है वो हल्का कर देता है। designcrowd, designcrowd आपको मदद करता है क्लाइंट्स ढूंढने में। designcrowd आपको क्लाइंट्स ढूंढ के देता है, आपको काम करना है अच्छे से और पैसा बनाना है। designcrowd में रजिस्टर करने के बाद यहाँ पे जॉब्स दिखेगा। जॉब्स में आपको बहुत सारे कैटेगरीज मिल जाएंगे, बहुत ही सारे कैटेगरीज मिल जाएंगे। सबसे ईजी जो है, जो मेरे को सबसे ईजी लगता है वो है लोगो डिज़ाइन। लोगो डिज़ाइन पे जाओ और यहाँ पे दिखेगा 197 ओपन लोगो डिज़ाइन जॉब्स। इसका मतलब अभी करंटली 197 जॉब्स अवेलेबल हैं designcrowd में, बस ये लोगो डिज़ाइन में। और जैसे कि मैंने अभी दिखाया, जॉब सेक्शन में ऑलमोस्ट बहुत सारे जॉब्स हैं, बस लोगो डिज़ाइन में 197 जॉब्स अवेलेबल हैं और ये सारे जॉब्स तुम कर सकते हो, ठीक है। ऐसा नहीं कि इसके लिए कोई डिग्री चाहिए या फिर कोई सर्टिफिकेशन चाहिए, कुछ नहीं चाहिए। सारे जॉब्स में तुम काम कर सकते हो, सारे जॉब्स में सबमिशन कर सकते हो। तो यहाँ पे जो मैं अगर स्क्रॉल डाउन करूँ, ये सारे एक एक जो कार्ड दिख रहा है, ये सारे एक एक जॉब है, ठीक है, ये सारे एक एक जॉब है। अगर मैं किसी को भी ओपन करूंगा उसका कंप्लीट डिटेल निकल के आएगा कि कौन सा लोगो डिज़ाइन वो चाहते हैं। अगर यहाँ पे देखो 150 डॉलर मिलेगा अगर ये लोगो डिज़ाइन तुम करते हो। अगर लोगो डिज़ाइन करते हो और तुम्हारा सबमिशन एक्सेप्ट होता है then 150 डॉलर्स मिलने वाला है, ठीक है। और जो यहाँ पे दिखेगा 25 डिज़ाइंस, 20 डिज़ाइनर्स, इसका मतलब क्या है, यहाँ पे सारे डिज़ाइंस को तुम कर सकते हो और तुम्हारा कंपटीशन होगा इन्हीं 20 डिज़ाइनर के साथ, ठीक है। तो ये 20 डिज़ाइनर अपना 25 डिज़ाइंस दे चुके हैं। तुम अगर तुम्हारा डिज़ाइन देते हो तो वो 26 डिज़ाइन होगा। वही 26, 26 डिज़ाइंस के अंदर जिसने भी ये जॉब पोस्ट किया है वो चेक करेगा और उसको जो डिज़ाइन सबसे अच्छा लगा उसको मिलने वाला है 150 डॉलर्स। तो अगर फाइवर या फिर अपवर्क के साथ इसको कंपेयर करो तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि फाइवर या फिर अपवर्क में बहुत ज़्यादा कंपटीशन है। यहाँ पे आपको बस 25 डिज़ाइनर्स या फिर 20 डिज़ाइनर्स के साथ आपको कंपटीशन करना है। तो यहाँ पे बहुत सारे जॉब्स अवेलेबल है, मोर देन 197 सबको कर सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पे काम हमेशा अवेलेबल रहता है, ऑलमोस्ट 24/7 काम अवेलेबल रहता है। तो जब भी ओपन करो, कोई भी अच्छा सा जॉब आता है उसके लिए डिज़ाइन देके काम कर सकते हो और पैसा बना सकते हो। और, और एक चीज़ है, यहाँ पे कोई मोबाइल पीसी का भी चीज़ नहीं है। बहुत सारे लोग हैं जो मोबाइल में भी डिज़ाइन करके पैसा कमा रहे हैं। तो डेफिनेटली अगर आप मोबाइल वाले भी हो पैसा कमा सकते हो। मैं आपको टूल भी अभी बताने वाला हूँ कौन सा टूल यूज़ करके आप यहाँ पे अर्निंग स्टार्ट कर सकते हो। और एक चीज़, अगर कंपटीशन बेस्ड देखो तो जहाँ जो भी जॉब में थर्टी डिज़ाइन से कम होगा उसके उसमें अप्लाई करो, उसमें डिज़ाइन बनाओ और सबमिट करो, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे कंपटीशन बहुत कम है और प्रोबेबिलिटी तुम्हारे जीतने का बढ़ जाता है। और यहाँ पे 150 डॉलर से लेके 900 डॉलर से फिर 1000 डॉलर पर लोगो डिज़ाइन का भी मिलता है। तो ये काफ़ी अच्छा वेबसाइट है। अगर आप अच्छा डिज़ाइनर हो then definitely आपके लिए तो बहुत अच्छा साइड इनकम होगा ही होगा, लेकिन अगर आप बिगिनर भी हो तो आप डेफिनेटली ये स्किल को सीख सकते हो और सीखते सीखते भी आप यहाँ पे डिज़ाइन बना के सबमिट कर सकते हो। और अगर आपका डिज़ाइन बेस्ट रहा डेफिनेटली आप पैसा कमाने वाले हो। टूल के लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कानवा को यूज़ करो, बहुत बड़ा वेबसाइट है, मैं भी आपको पता भी होगा। कानवा को यूज़ करके आप फ्री में डिज़ाइन बना सकते हो। जैसे कि हम लोगों के लोगो डिज़ाइन के ऊपर बात कर रहे थे तो यहाँ पे आप देख सकते हो लोगो डिज़ाइन के लिए भी यहाँ पे है। तो जितने भी डिज़ाइन आपको designcrowd, designcrowd में जितने भी टाइप के टास्क हैं वो सारे टाइप के डिज़ाइंस आप बना सकते हो कानवा में। अगर आप बिगिनर हो तो आप कानवा को यूज़ करके डेफिनेटली काम सीख सकते हो। अभी मैं लोगो में जाता हूँ और बेसिकली यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी आप अपना लोगो को बना सकते हो, लेकिन जो थॉट प्रोसेस है वो आपका ओरिजिनल होना चाहिए। कोई भी जगह से कॉपी मत करो, खुद का डिज़ाइन बनाओ, ठीक है, खुद का थॉट प्रोसेस बनाओ, ये सबसे मेन चीज़ है। कहीं से भी अगर कॉपी करते हो तो वो आराम से उनको पता चल जाता है। आप अपना खुद का थॉट प्रोसेस लगाओ। मे भी कोई चीज़ को देख के आप इंस्पायर होकर बना सकते हो, लेकिन कॉपी मत करना, ठीक है। हंड्रेड परसेंट खुद का एक आइडिया होना चाहिए, खुद का थॉट प्रोसेस होना चाहिए और उसके, उसको लेके आपको डिज़ाइन बनाना है। तो यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी आप बना सकते हो। यहाँ पे ऊपर में सर्च बॉक्स है, कोई भी चीज़ पे अगर आपको लोगो बनाना है, अगर जैसे कि डॉग के ऊपर मेरे को लोगो बनाना है तो अब देखो डॉग मैंने सर्च किया और बहुत सारे डॉग रिलेटेड यहाँ पे ऑलरेडी लोगोज आ रखे हैं। इसको यूज़ करके आप इसको इंस्पायर, इससे आप इंस्पिरेशन लेके कुछ अल, अलग सा डिज़ाइन बना सकते हो, ठीक है। कहीं से कॉपी मत करो, सीधा कोई गूगल इमेज से लाके कॉपी पेस्ट मत करना, उससे बस आपका टाइम वेस्ट होने वाला है। मैंने देखा है बहुत सारा यूट्यूबर्स बोले हैं designcrowd के बारे में, आप बस गूगल से या फिर कोई एक वेबसाइट से अपना इमेज लाओ, उसमें थोड़ा सा कुछ चेंजेस कर लो और उसको सबमिट कर लो, आप पैसा जीत जाओगे। कुछ नहीं होने वाला उससे, आपका बस टाइम वेस्ट होने वाला है उससे, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर बिगिनर हो तो मेन बात यह है खुद का थॉट प्रोसेस लगाओ, खुद का थिंकिंग लगाओ और उससे एक डिज़ाइन बनाओ, उसको सबमिट करो। टाइम लगने वाला है लेकिन आपका डेफिनेटली स्किल यहाँ पे बिल्ड होगा और यहाँ स्किल के साथ साथ आप डेफिनेटली यहाँ पे पैसा भी कमा सकते हो। और एक चीज़ भी आप कर सकते हो, designcrowd में आप इनिशियली काम कर सकते हो। जैसे ही आपको लगता है कि आपका स्किल इंप्रूव हो चुका है, आप धीरे धीरे फाइबर या फिर अपवर्क में भी जाके काम करना स्टार्ट कर सकते हो। मैं अभी से कुछ स्ट्रैटेजी बेस्ड या फिर स्किल बेस्ड जो अपॉर्चुनिटीज़ है, जो अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ है, उसके बारे में भी मैं वीडियोस बनाना स्टार्ट करने वाला हूँ। होप करता हूँ ये वीडियो आपको डेफिनेटली पसंद आया होगा, कुछ सीखने को आपको डेफिनेटली मिला होगा। designcrowd को डेफिनेटली यूज़ करो क्योंकि यहाँ पे पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है और अगर आप बिगिनर हो तब भी इसको यूज़ करके आप पैसा कमा सकते हो। अभी नेक्स्ट वीडियो आने तक दोस्तों, हैप्पी अर्निंग।